Hello everyone, welcome to thedynamiceducation. Dynamic Education के आज हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे surface area and volume के और कुछ क्वेश्चन जो पार्ट फर्स्ट हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो पार्ट फर्स्ट में हमने इस क्वेश्चन तक कर लिया था। इसके बाद ये जो एडिंग फिगर, जो फिगर को ऐड करके एक दो फिगर को ऐड करके एक फिगर बनाया जाता है, उस पर क्वेश्चन बचा हुआ था, तो उसको हम आज देखेंगे। ठीक है, सो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन के साथ। A tent is in form of right circular cylinder. अब देखिए राइट सर्कुलर सिलेंडर क्या होता है ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। सरमाउंटेड बाय दी, सरमाउंटेड मतलब उसके ऊपर रखा हुआ है, बाय ए कोन मतलब एक सिलेंडर है उसके ऊपर कोन है। The diameter of cylinder 24 metre, height of the cylinder, cylindrical portion is 11 metre, while the vertex of, ये, ये यहाँ पे लाइन आपको समझना जरूरी है, the height of cylindrical portion 11 बोला है, ठीक है, लेकिन while the vertex of the cone is 16 metre above the ground, ground से कितना है 16 मीटर एबव है। तो find the required canvas, find the area of canvas required for the tent. So चलिए इसको देखते हैं हम, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व होगा। सो क्वेश्चन यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ मैं। एक टेंट है तो सर्कुलर टेंट पहले आप बना दो। पहले तो एक सर्कुलर टेंट है, मतलब कोई कपड़ा होगा, टेंट का मतलब समझते हैं ना, तो उस कपड़े को ऐसे सर्कुलर बनाया गया, ठीक है, मतलब ऐसा कोई सर्कुलर राउंड फील्ड होगा, उसके बाहर बाहर से बाहर से टेंट लगा दिया गया, तो ये सर्कुलर ऐसे दिखेगा। ओके, और इसके अब इसके बाद क्या किया, इस पे सरमाउंटेड बाय दी कोन, मतलब इसके एक इसके ऊपर कोई कोन शेप का जैसे मंदिर में होता है इस टाइप का रख दिया गया, ठीक। तो ये एक, अ, फिगर बन गया, दो फिगर को ऐड करके सिलेंडर और कोन को, अ, ऐड करने से ये फिगर बन गया। इसकी हाइट कितनी दे रखी है, ग्यारह, हाइट कितना है ग्यारह। और बोला गया है कि इसका जो शीर्ष है, मतलब इसका जो वर्टेक्स है, इसकी जो वर्टेक्स है, इस इसके वर्टेक्स का ग्राउंड से, मतलब ग्राउंड से मतलब यहाँ से कितना है, यहाँ से यहाँ तक कितना है सिक्सटीन, इसके वर्टेक्स से लेकर ग्राउंड तक सिक्सटीन, अ, सेंटीमीटर है, मीटर है, ठीक है, ये भी इलेवन मीटर है। तो बताइए इसका ये जो यहाँ से और इसका लेंथ कितना हो जाएगा, ये ऑब्वियस सी बात है ये पाँच हो जाएगा, पाँच मीटर हो जाएगा, ये टोटल सोलह, ये ग्यारह, तो ये पाँच हो गया। अब आपको पूछा है क्या, अब आपको एक चीज़ और दिया है, डायमीटर दे रखा है, डायमीटर ऑफ सिलेंडर दे रखा है। अब बताइए डायमीटर देने का मतलब आपको ये डायमीटर दिया तो डायमीटर यदि 24 है तो रेडियस कितना हो जाएगा, अ, 12। रेडियस कितना हो जाएगा, 12 मीटर। रेडियस 12 मीटर, तो रेडियस ये दोनों बेस का हो गया, ठीक है, एक अपर पार्ट का सिलेंडर का और एक लोअर पार्ट का सिलेंडर का, ये दोनों का रेडियस 12 हो गया। अब जबकि इसकी के ऊपर, इसके टॉप पार्ट पे ये कोन रखा हुआ है तो इसका भी रेडियस क्या होगा, सेम एज इट इज जो सिलेंडर का, अ, टॉप का है, तो मतलब कोन का भी जो, अ, बेस होता है उसका रेडियस कितना हो जाएगा, 12। चलिए अब आपसे जो पूछा है उसका हम बात करते हैं, find the, uh, area of canvas required for the tent. तो मतलब इस पूरा का एरिया बताइए, कैनवास का मतलब ये कंप्लीट एरिया बताइए। तो कंप्लीट एरिया कैसे निकालेंगे? कंप्लीट एरिया निकालने के लिए आपको, अ, टेंट का पूछा है, आपको सिर्फ टेंट का पूछा है, रिक्वायर्ड टेंट, तो मतलब कि कर्व Surface Area का हम यहाँ बात करेंगे। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा एरिया है पूछा है। तो कर्व Surface Area बताइए क्या होता है। कर्व Surface Area सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं किसका, कोन का, और उसके बाद निकाल लेंगे सिलेंडर का, और दोनों को ऐड कर देंगे, एज सिंपल एज, ठीक है। तो कर्व और इतना ही टेंट हमें रिक्वायर्ड चाहिए भाई, जब एक कोई शेप है इस टाइप का उसके ऊपर से हमें टेंट लगाना है तो सिर्फ उसका कर्व Surface Area ही तो हम देखेंगे, टोटल Surface Area का बात क्यों करेंगे हम। तो क्वेश्चन इस तरह से होगा, curve surface, curve Surface Area मैं शॉर्ट में लिखता हूँ, C S A of cone equal to what is this, formula क्या होता है, pi R L, pi R L होता है, ठीक है। रेडियस तो दोनों के लिए सेम है, सिलेंडर और, अ, कोन के लिए। तो पाई इंटू, अ, बारह और इंटू एल कितना है, एल बताइए कैसे निकालेंगे। देखो ये हाइट कितना है, 5 है, ये हाइट कितना है, 5 है, ये कितना है रेडियस, ये 12 है। तो यदि, अ, परपे-, ये, उम, बेस और हाइट जो है वो 12 और 5 है तो इस हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, 13 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ति-, उम, 5 12 13 क्या होता है, ट्रिपलेट होता है, ठीक है, ट्रिपलेट होता है। तो ऐसे भी पाइथागोरस लगाओगे तो आपको 13 ही मिलने वाला है ये, ठीक है। तो आपको ये एल कितना हो जाएगा, 13 हो जाएगा। एल को हम बोलते हैं स्लांट हाइट, ठीक है, ये 13 हो जाएगा। तो आप यहाँ से इसको, इसका नाम देता हूँ मैं एस वन, ठीक है, ये एस वन ये आ जाएगा। इसी तरह से मैं लिखूंगा C S A of cylinder, ठीक है। तो सी एस सिलेंडर का क्या लिखेंगे बताइए, फॉर्मूला क्या होता है, 2 पाई मैंने समझा रखा है, इसका एक, अ, सर्कल का एरिया, ओ, परिधि निकालो, सरकमफ्रेंस और एच से मल्टीपल कर दो, तो 2 पाई आर, 2 पाई आर एच होता है, जानते हैं आप। तो 2 पाई आर एच आपको आर भी दे रखा है, एच भी गिवन है 11, तो ये हो जाएगा 2 पाई, अ, बारह इंटू ग्यारह, ठीक है। तो ये हो जाएगा एस टू, और ये दोनों को कैलकुलेट करके और आप इसे ऐड कर लेना, तो मतलब, अ, एरिया ऑफ ऐसे लिखेंगे, आपको लैंग्वेज तो पूरा लिखना ही है, एरिया ऑफ कैनवास, ठीक है, area of canvas required, required for tent equal to what is this, S one plus S two, S one plus S two हो जाएगा दोनों का सम। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। A toy is in the form of cone surmounted on a hemisphere, मतलब एक खिलौना है और वो कोन के शेप का है और उसको क्या हेमिस्फेयर पे उसका जो बेस है वो हेमिस्फेयर है और उसके हेमिस्फेयर के ऊपर कोन रखा हुआ है। तो लैंग्वेज समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है इस टाइप के क्वेश्चन में। The diameter of base and height of the cone are 6 centimetre and 4 centimetre respectively, ठीक है। तो आपको देखो इसमें इस क्वेश्चन में कैसे करेंगे अपन क्वेश्चन। सो पहले तो हम इसका फिगर बना लेते हैं। तो फिगर कैसा बनेगा इसका, फिगर जस्ट लाइक ऐसे बनेगा। एक तो पहले आप हेमिस्फेयर बनाइए, ये हेमिस्फेयर, ओके, और इसके ऊपर सरमाउंटेड कर दीजिए क्या, एक कोन, ठीक है, ये कोन हो गया। सो इसकी हाइट दे रखा है, कोन की हाइट दे रखा है क्वेश्चन में 4, कोन की हाइट कितना दिया है 4, मतलब ये 4 है, ओके। और इसकी रेडियस कितना दिया है, रेडियस 3 दिया है, मतलब वो रेडियस, अ, हेमिस्फेयर के लिए भी है और इसके बेस के लिए भी है, कोन के लिए, बेस के लिए। अब आप बताइए स्लांट हाइट कितना हो जाएगा, स्लांट हाइट नहीं दिया है लेकिन ये 3 ये 4 तो ये कितना हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, 3 4 5 ट्रिपलेट होता है, ठीक है। तो ये हमने स्लांट हाइट भी निकाल लिया। अब आपको पूछा क्या है, पूछा है determine the surface area of toy. अब आप बताओ surface area में सिर्फ कोन आएगा या, अ, हेमिस्फेयर आएगा? भैया जब टॉय का बात हो रहा है वो बोल रहा है कि इस शेप का है कि उसका बेस हेमिस्फेयर है और ये, अ, कोन है, तो ये कंप्लीट इसका क्या निकालेंगे हम, कंप्लीट surface area आएगा, ठीक है, कंप्लीट surface area आएगा। तो कंप्लीट surface area इसका आ जाएगा यहाँ से, अ, कि इसका, अ, वही सेम क्वेश्चन पिछले बार की तरह कि आप इसका कर्व surface area कोन का और हेमिस्फेयर का, अ, कर्व surface area निकाल के और सम अप कर देंगे, टोटल हो जाएगा, ठीक है। तो आप जानते हैं कर्व surface area हमने अभी सी एस ए ऑफ कोन तो देख लिया हमने, फॉर्मूला भी देख लिया, ठीक है। इसको एस वन कर दोगे आप और curve surface area of, uh, sphere, hemisphere, hemisphere, तो curve surface area of hemisphere कितना होगा, टू पाई आर स्क्वायर. अब कुछ बच्चा ये बोलेगा पिछले बार तो सर आपने 3 पाई पढ़ाया था हेमिस्फेयर का, तो मैंने वो टोटल surface area बताया था, और टोटल surface area में फिर ये क्या होता है, ये भी काउंट होता, ये जो सर्कल दिख रहा है ना ये भी। अभी सिर्फ, अ, यदि कर्व surface area की बात कर रहा हूँ तो बस ये, ये जो आपको दिख रहा है इसका बात कर रहा हूँ। तो कंप्लीट हेमिस्फेयर का, कंप्लीट सर, कंप्लीट सरफेस का होता है, कंप्लीट स्फेयर के surface area होता है, अ, 4 पाई आर स्क्वायर, तो हेमी का कितना हो जाएगा 2 पाई आर स्क्वायर, ठीक है। कर्व surface area का बात कर रहे हैं। और जो इसमें से आपको आएगा, देखो इसमें सर्फ का कोन का जब निकालोगे तो ये इसका नाम देते हैं, मैं एस टू दे देता हूँ, तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा S one plus S two, total S one plus S two, simple.
सो ये भी हमने देख लिया। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा, और ये क्वेश्चन आपको RD sharma में मिल जाएगा, इसका आंसर आप वेरीफाई कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है, इतना मीटर स्क्वायर। चलिए अब आपको, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is this, next question, next question हम करते हैं। A solid is a form of right circular, uh, cylinder. चलिए एक राइट सर्कुलर सिलेंडर पहले बनाइए आप, जैसे जैसे क्वेश्चन कर रहा है वैसे वैसे हम करते जाते हैं। तो एक राइट सर्कुलर सिलेंडर हम बना लेते हैं, ठीक है, राइट सर्कुलर सिलेंडर बना लिया with the hemisphere at one end and cone at another end. तो मतलब एक तो एक तरफ इसका जो है एक कोन है और एक एंड के तरफ इसका इस हेमिस्फीयर है, ठीक है, इस तरफ इस टाइप का शेप है, hemisphere other end. The radius of common base is 3.5, मतलब रेडियस कितना है इसका, आर दे रखा है, रेडियस कॉमन बेस मतलब कॉमन ये है कितना 3.5, मतलब इस यहाँ भी रेडियस 3.5 है और ये भी रेडियस है, मतलब ये रेडियस जो दिया है ये कोन के बेस का भी है, हेमिस्फीयर के भी बेस का है और सिलेंडर का भी है, ठीक है। तो and height of the cylinder and conical portion are 10 centimetre and 6 centimetre, मतलब सिलेंडर का जो है ये 10 दे रखा है, ये 10 है, और जो कोन कोनिकल शेप है उसका हाइट दिया है कितना 6, उसका हाइट दिया है 6, ठीक है, respectively. Find the total surface area of solid. तो आप क्या इसका टोटल surface area नहीं निकाल सकते, क्या दिक्कत है इसमें? इसमें टोटल surface area पूछ रहा है, आपको ध्यान रखना है, इसमें टोटल surface area पूछ रहा है। तो टोटल, टोटल surface area क्या होगा, देखो पहले तो आपको इसकी हाइट, ठीक है, इसकी हाइट 6 दे रखा है और ये रेडियस 3.5 है, ये रेडियस 3.5 है और ये हाइट 6 दे रखा है, तो ये इसका स्लैंट हाइट कितना आएगा, इसका एल का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, एल का फॉर्मूला हो जाएगा root under R square plus H square, और ये कितना होता है, ये हो जाएगा रूट अंडर 3.5 का square plus what is this 6 का स्क्वायर। सो जब इसको सॉल्व करेंगे 9 और 6 मतलब ये 48.25 मीटर आएगा, सेंटीमीटर दिया हुआ है तो सेंटीमीटर होगा, ठीक है। तो ये 48 पॉइंट ये आ गया। अब आप इसका टोटल surface area पूछा है तो हम निकल-, लिखेंगे सी एस वी ऑफ कोन, ठीक है, मतलब curve surface area of cone plus C S V of cylinder, ठीक है, और plus C S V of hemisphere, हेमिस्फेयर, ठीक है। तो आप तीनों का फॉर्मूला आप जानते हैं, एक का क्या होता है, एक होता है पाई आर एल, ठीक है, पाई आर एल, आपको आर इसका पता है, एल भी पता है, एल आपने यहाँ निकाल लिया है, प्लस सिलेंडर का क्या होता है कर्व Surface Area बताइए, two pi R square, two pi R square, sorry ये टू पाई आर स्क्वायर इसका हो जाएगा हेमिस्फेयर का, और सिलेंडर का हो जाएगा, अ, हमने क्या बताया था, इसका, अ, सरकमफ्रेंस निकाल के हाइट से मल्टीपल करना है, तो two pi R into H. अब आपको सारे वैल्यू पता है, ये इसके हेमिस्फेयर के लिए आर का 3.5 पता है, और ये पाई टू पाई कांस्टेंट है, यहाँ भी आर आपको पता है, यहाँ एल पता है, एच भी पता है। तो यहाँ से आप वैल्यू पुट करेंगे और टोटल Surface Area इसका निकाल लेंगे 373.38 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको डरना नहीं है, क्वेश्चन देखने में बड़ा लगेगा, लेकिन इसका सोल्यूशन आपको बशर्ते कि आपको concept पता होना चाहिए कि curve surface, curve surface area क्या होता है, टोटल Surface Area क्या होता है, तो ये सब थोड़ा सा नॉलेज होगा तो आप ज़रूर इसके साथ काफ़ी एंजॉय के साथ क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। बहुत बच्चा को मैंने सुना है कि, अम, एरिया, Surface Area, volume वाला जो ये मेंसुरेशन, खास करके मेंसुरेशन बहुत टफ लगता है। इसलिए टफ लगता है क्योंकि आप इसे रियल लाइफ से रिलेट नहीं करते हैं। आप हर चीज़ को सोचो कि कौन है तो ऐसा होगा, इसका Surface Area होगा, ये होगा, तो आप उसको कॉन्सेप्चुअल पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, कहीं भी कोई क्वेश्चन सॉल्व कर, करा ले आपसे कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ मैं, तो क्या बोला इस क्वेश्चन में देखने में बड़ा है, लेकिन यदि आप सोचो तो इसमें आप प्रैक्टिकली सोचो तो इसको कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। कंसीडर ए सिलेंड्रिकल टब, एक सिलेंड्रिकल टब की बात कर रहा है, चलिए बना देते हैं सिलेंड्रिकल टब। कहाँ बनाएं, यहाँ बनाते हैं सिलेंड्रिकल टब। ऐसे ये एक सिलेंड्रिकल टब है, ओके, और tub having a radius 5 centimetre and its length is, uh, 9.8 metre. तो इसका लेंथ आपको दे रखा है 9 पॉइंट गिवन है 9.8 मीटर, और इसकी रेडियस कितना है, इसकी रेडियस है, रेडियस है फाइव, फाइव मीटर, 5 सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर ये भी सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ये, अ, टब का दे रखा है, और it is a full of water, मतलब ये पानी से भरा हुआ है। A solid is in the form of right circular cone mounted on the hemisphere is immerse in tub. अब इमर्ज का मतलब उसमें डुबाया गया, और जो राइट सर्कुलर कोन किस पे माउंटेड है, हेमिस्फेयर। तो राइट सर्कुलर कोन तो इस तरह से होगा, जस्ट लाइक देखो ये एक हेमिस्फेयर पहले बनाओ, ठीक है, और इस पर एक राइट सर्कुलर कोन डाल दो। तो इस टाइप का कोई शेप रहा होगा, कोई चीज़ रहा होगा, उसको उस भरे हुए टब में डाल दिया गया। अब डुबा दिया गया इसमें। अब बताइए, अब आर्किमिडीज प्रिंसिपल यहाँ लगेगा, पानी कुछ ना कुछ उससे क्या हो जाएगा, बह जाएगा, और कितना बहेगा वो हम देखते हैं, उसी का concept यहाँ लगेगा। If the radius of the hemisphere is 3.5 centimetre, अब रेडियस कितना दिया है इसका, हेमिस्फेयर का, हेमिस्फेयर का रेडियस मान लेते हैं, मैं आपको ऐसे मान लो रेडियस ऑफ हेमिस्फेयर, इसका रेडियस तो आर मान लेते हैं, आर इक्वल टू फाइव, सॉरी ये फाइव दे रखा है, हाँ फाइव है, आर तो फाइव है किसका, सिलेंडर का, और ये radius, radius of hemisphere equal to कितना दिया है, 3.5 centimetre, 3.5 centimetre radius of hemisphere है। हाइट ऑफ कोन क्या दिया है, हाइट ऑफ कोन 5 सेंटीमीटर। तो देखो इसमें एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप क्वेश्चन इस टाइप का सॉल्व करो ना मेंसुरेशन का, या कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करो, उसमें पहले आप गिवन डाटा जरूर लिख लिया करो, क्योंकि उससे बहुत हेल्प मिलता है। आप बार बार क्वेश्चन की तरफ जाते हो, आपका दिमाग खराब होता है, टाइम वेस्ट होता है, फिर आप बार बार उसको पढ़ने में दिमाग लगाते हो। आपको जो जैसे ऐसा जैसे जैसे आप पढ़ते जा रहे हो वैसे वैसे आप उसको गिवन डाटा को लिखते जाओ, ठीक है। तो गिवन डाटा को आप लिखते जाओ, उसके बाद फिर आपको चीज़ें उसके बाद फॉर्मुलेट करो कि क्या इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा। वॉल्यूम ऑफ, अब आपको ये हाइट पता हो गया, ये रेडियस पता है हेमिस्फीयर का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, क्वेश्चन समझ गए आप क्या है कि एक टब है और उसमें पानी भरा हुआ है, उसमें एक इस शेप का वस्तु डाल दिया गया, और बताइए कि अब पूछा है find the volume of water left in tub, मतलब इसके डालने के बाद अब वॉल्यूम कितना बचा पानी का टब, इसमें टब में, सिलेंड्रिकल टब में। तो कैसे करेंगे बताओ, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है कि भैया पहले आप सिलेंडर का पूरा निकाल लो वॉल्यूम, ठीक है। तो जैसे इसका सिलेंडर का वॉल्यूम पता चल जाएगा तो हमें पानी भी पता चल जाएगा कि कितना इसमें पानी है, ठीक है, क्योंकि जितना इसका वॉल्यूम होगा उतना ही पानी आएगा इसमें। और जब आप इसका वॉल्यूम निकालोगे, ये जो आपको इसने इसमें जो ये चीज़ डाल दिया है हेमिस्फेयर और कोन का जो मिक्स शेप है, इसको आपने जब डाले तो जितना इसका वॉल्यूम होगा उतना ये ऑक्यूपाई कर लेगा। ऑब्वियस सी बात है, जब आप कोई चीज़ एयर में रखते हो या ऐसे ये अभी स्पेस में ये कोई जगह है, ठीक है, तो ये पेन इतना जगह ले रहा है जितना इसका शेप साइज है। तो इसी तरह से जब आप इसमें इसको डालोगे तो क्या होगा, ये अपना जगह यहाँ पे जितना इसका वॉल्यूम होगा इतना ये घेर लेगा, ठीक है। तो जितना ये घेरेगा उतना ही पानी बाहर निकाल देगा, उतना ही पानी ये बाहर निकाल देगा। तो हम क्या करेंगे, मतलब कुल मिलाकर ये है कि बड़े वाला सिलेंडर का ये टब का निकाल लो और इसका वॉल्यूम निकाल लो और माइनस कर दो, ठीक है, माइनस कर दो और वही हो जाएगा लेफ्ट वाटर लेफ्ट, ठीक है, कि इसमें जितना पानी बचा। तो देखो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आप जानते हैं, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आप जानते हैं अच्छे तरीके से क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो जब इसको मान लेते हैं वी वन, तो जब आप इसमें वैल्यू पुट करोगे तो मेरे पास कैलकुलेटेड है, मैं बता दे रहा हूँ, ये आएगा 770 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, ये वॉल्यूम आएगा सिलेंडर का। अब उसके बाद आपको क्या निकालना है इसका, तो इसमें दो कॉम्बिनेशन है, हेमिस्फेयर और कोन का। तो यहाँ लिखेंगे volume of cone, volume of cone plus volume of hemisphere, hemisphere, समझ में आया। तो जब आप देखो वॉल्यूम ऑफ कोन भी आप जानते हो one upon three pi r square H, और उस हेमिस्फेयर का भी आप जानते हैं। तो इस तरह से फिर आप, अ, इसको जब वैल्यू, अ, फॉर्मूला लगाना और पुट करना, तो इसमें जो आंसर आएगा वो आएगा eight one five four centimetre cube, ठीक है, eight one five four centimetre cube. फिर एट नहीं, एट नहीं, ये एट वन नहीं, वो सिर्फ वन फाइव फोर आएगा, वन फाइव फोर। तो ऑब्वियस सी बात है वन फाइव फोर एट कैसे आ जाएगा, आठ हज़ार, जब ये सिलेंडर का ये सात सौ सत्तर है तो इसका तो छोटा ही होगा इसे। तो वाटर लेफ्ट, देखो इस तरह से आप ध्यान करके क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना तो आपको, अ, गलती भी करोगे तो आप खुद फाइंड आउट भी कर लोगे। जैसे मैंने अभी यहाँ गलत लिखा, मुझे तुरंत दिमाग में आ गया कि, अ, जब इसकी, जब पूरी सिलेंडर का सात सौ सत्तर है तो ये दो, इस छोटे वाला जो शेप है इसका कैसे आठ हज़ार चला जाएगा। तो ये इट्स बाय माई मिस्टेक मैंने यहाँ लिख दिया। तो इस वजह से आप सुधार भी कर सकते हो यदि आप ड-, अच्छे से सॉल्व कर रहे हो और आपको पता है तो। Water, W A T R, water left हम जब लिखेंगे तो what is this, this one सात सौ सत्तर माइनस वन फाइव फोर, और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा six one six, six one six centimetre cube. ये इतना पानी इसमें बचेगा। समझ में आया? चलो, तो ये, ये क्या है, ये प्रैक्टिकली तो है। जैसे मैं बोलूँ आपको कि, अ, कोई आप घर में आपके बाल्टी होगा, ठीक है, उसमें पानी टब में भरा हुआ है और आपको आप कोई जग ले आए या मग ले आया और उसको आपने डुबाया, वो पहले से ही ऑलरेडी वो जो टब है वो पूरा भरा हुआ है, तो उसमें से पानी कितना बाहर निकलेगा, जितना उसका वॉल्यूम होगा। ये आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है, ठीक है। तो वही सेम कॉन्सेप्ट है हमें हमने लगाया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, a petrol tank is a cylindrical shape, base diameter is 21 and length 18 centimetre, fitted with the conical end, uh, each axis length 9 centimetre, determine the capacity of the tank. अब देखो कैपेसिटी वर्ड भी आपको मिलेगा, जहाँ भी कैपेसिटी पूछ रहा है उसका मतलब वॉल्यूम ही पूछ रहा है, समझे, ये भी ध्यान रखना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसमें भी ज़्यादा कुछ है नहीं इस क्वेश्चन में, आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले तो इसका हम फिगर बना लेते हैं। तो फिगर कुछ इस तरह से बनेगा, एक सेकेंड, दिख रहा है यहाँ आपको, चलिए यहाँ फिगर बना देते हैं। एक पेट्रोल टैंक है, तो टैंक, पेट्रोल टैंक ऐसा होगा, ठीक है, सिलेंड्रिकल पेट्रोल टैंक है, और इसका बोल रहा है जो एंड है, ये जो टैंक का एंड है वो कैसा है, कोनिकल शेप का है, कोनिकल एंड है। तो इसका कोनिकल एंड है मतलब इस तरह से है, टैंक का जो शेप है वो इस तरह से दिखता है, ये कोनिकल शेप है। तो इसकी एक्सिस ये हो जाएगा, यहाँ से पास होगा ये एक्सिस, ठीक है। तो इसकी जो एक्सियल लेंथ दे रखा है वो नाइन सेंटीमीटर, मतलब कोन का, कोनिकल एंड का जो एक्सियल लेंथ है मतलब ये नाइन है, ये, ये नाइन है, ठीक है, और एक्सियल लेंथ ये भी नाइन है। तो कुल मिला के आप कोन का हाइट मान सकते हो उसे, ठीक है। इनडायरेक्टली आपको कोन का हाइट गिवन है नाइन नाइन। चलिए अब आपको बेस का डायमीटर, मतलब सिलेंड्रिकल बेस का डायमीटर ट्वेंटी वन है और इसका लेंथ अट्ठारह है, तो मतलब अट्ठारह इसकी हाइट है एक तरह से, अट्ठारह सेंटीमीटर। और डायमीटर, डायमीटर इसका इक्कीस दिया है, तो रेडियस कितना हो जाएगा, इक्कीस बटे टू, इक्कीस बाई टू हो जाएगा रेडियस। समझ में आया? मतलब कि ten point, ten point five हो जाएगा। चलिए रेडियस आ गया। अब आपको पूछा क्या है, कैपेसिटी ऑफ द टैंक। बिल्कुल इजी, मतलब कंप्लीट वॉल्यूम निकालना है, मतलब इस कोन का भी, इस कोन का भी और सिलेंडर का भी। तो आप सिलेंडर का तो जानते हैं, volume of, volume of cylinder C by L I N D R, volume of cylinder आप जानते हैं पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। यहाँ पाई इंटू आर कितना है, आर अभी हमने देखा टेन पॉइंट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, हाइट कितना है अठारह है। चलिए इसको मल्टीपल करके आप फाइंड आउट कर लीजिएगा। और इसका नाम जैसे वी वन दे दिया मैंने। फिर इसी तरह से volume of, volume of conical shape, conical portion, ठीक है। तो इसमें क्या करोगे आप, कोनिकल पोर्शन का वॉल्यूम क्या होता है बताइए। एक कोनिकल का होता है one upon three into pi R square H, ठीक है। यहाँ पे एच टू दे देते हैं क्योंकि एच ये ऑलरेडी इसका हाइट है, तो इसका हाइट कितना दिया है, ये नाइन दिया है। तो और ये, ये दोनों क्या है, एक तो ये तो फॉर्मूला सिर्फ एक के लिए होता है, दो के लिए क्या है, दो से मल्टीपल कर देते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों same, same shape and size का है, तो इसलिए हमने दो से मल्टीपल कर दिया। So two into one upon three pi into R, R का वैल्यू आपको पता है टेन पॉइंट फाइव है और एच आपको पता है नाइन है, यहाँ से तीन या नौ चला जाएगा। अब इसका सॉल्व करेंगे तो वी टू जो आएगा, वी टू जो समथिंग आएगा वो आपको one zero three nine point five centimetre cube आएगा, ठीक है। सो देयरफॉर यदि मैं आपसे पूछूं कि टोटल वॉल्यूम क्या होगा, वी कितना होगा, तो that means V one plus, V one plus what is this, V two, V one plus V two, ठीक है। तो इसमें टू वी टू का नहीं कर देना क्योंकि वी टू हमने ऑलरेडी हमने टू मल्टीपल कर रखा है, ठीक है। तो सिर्फ V one plus V two करके इसका टोटल कैपेसिटी हम निकाल देंगे, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आता है। अब आते हैं, a conical hole is drill in A conical hole is drilled in circular cylinder of height 12 centimetre and base radius is 5 centimetre. The height of base radius of the cone are also the same. Find the whole surface and मतलब whole surface area and volume remaining the cylinder. चलिए इस क्वेश्चन में आपको ये बोला गया है कि एक कोई कोनिकल होल करके एक पहले राइट सर्कुलर कोन था, राइट सर्कुलर सिलेंडर था, राइट सर्कुलर सिलेंडर था, समझ में आया। चलो अब इसमें से क्या किया गया, ड्रिल करके एक, एक राइट सर्कुलर कोन निकाल लिया गया। तो बताइए यहाँ से कोई कोन निकाला जाएगा तो किस तरह से आएगा, ये इस तरह का शेप लेगा, इस तरह से निकलेगा इससे कोन, समझ में आया। ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, ये इस तरह से कोन निकाल लिया गया, इसमें से निकाल लिया गया ड्रिल करके। तो सिलेंडर का हाइट गिवन है बारह, बारह सेंटीमीटर, बेस रेडियस इसका दे रखा है। अब जो रेडियस इसका है वही इसका कोन का भी बेस रेडियस होगा, तो ये पाँच है गिवन है। और आपको लेंथ इसकी अब बताइए, ये जो इसका सिलेंडर का हाइट होगा वही तो इसको जब मैं इसके टॉप से वर्टेक्स से मिलाएंगे, कोन के वर्टेक्स से मिलाएंगे तो ये भी बारह ही होगा। और जब ये पाँच ये बारह तो ये इसका सलंट हाइट कितना हो जाएगा, सलंट हाइट एल हो जाएगा कितना, तेरह हो जाएगा। पाँच बारह तेरह ट्रिपलेट होता है, तो ये तेरह आ गया। अब आपसे पूछा क्या है, टोटल surface area. तो आप पहले टोटल surface area बताओ मुझे कैसे होगा। Total surface area, total surface area कितना होगा फॉर्मूला, आप एक बार बताओ। जब आप इसमें से निकालोगे, जब आप इसमें से निकालोगे सो टोटल surface area में आप कैसे देखोगे इसको, तो एक तो देखो सिलेंडर वाला जो पोर्शन होगा, जो गोल वाला होगा, ये तो सरफेस आएगा ही, इसमें तो हमने कोई छेड़छाड़ नहीं किया, हमने इसके अंदर में ड्रिल करके निकाला है। तो जब अंदर से एक कोन निकालेंगे तो इसका जो surface area भी हो जाएगा क्या, ऐसा कोन का इस शेप में आएगा, जिसे हम यहाँ अंदर की ओर हाथ डाल के यहाँ छू सकते हैं इसको, ठीक है। तो वो सर, कर्व surface area भी वो आएगा, वो भी टोटल surface area में काउंट होगा। तो that means हमारा कहने का मतलब ये हुआ कि एक पोर्शन तो आप जो सर, जो हमारा सिलेंडर का फॉर्मूला होता है कर्व surface area वो होगा, तो कर्व surface area कितना होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है। और एक कर्व एक सरफेस कौन आएगा, ये एक सर्कुलर ये वाला आएगा, ये वाला आएगा, क्योंकि इसमें तो हमने इधर से ड्रिल किया है ना, तो इस इधर से ये निकल जाएगा पोर्शन, इधर का जो सर्कुलर पोर्शन है वो तो रहेगा ही, तो इसका मतलब ये आएगा पाई आर स्क्वायर, एक और आएगा। एक और कौन आएगा, जब आप इसको निकाल लोगे तो एक यहाँ भी अंदर surface area बनेगा, तो वो कितना हो जाएगा, वो जिस तरह से कोन का शेप निकला तो कोन के शेप में ही होगा वो भी, तो और कोन का surface area कितना होता है, curve surface pi R L, कितना होता है पाई आर एल, ठीक है। तो अब आप देखो आपको एल भी गिवन है, आर भी गिवन है, एच भी गिवन है, सिलेंडर का हाइट बारह है, आर आपने पाँच दिया ही है, एल आपको तेरह दिया है। सो अब यहाँ से हम फाइंड आउट इसको कर लेंगे, तो जब आप करोगे तो ये आ जाएगा टू टेन पाई, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, टू टेन पाई। आप पाई का वैल्यू पुट करके पॉइंट में भी डाल सकते हो, ओके, अब आपको पूछा है क्या, रिमेनिंग पोर्शन, रिमेनिंग पोर्शन मतलब रिमेनिंग वॉल्यूम कितना बचा है इसमें, जब आपने इसको निकाल लिया तो क्या बचा। तो सिंपल, यदि ये पहले एक कंप्लीट था, पहले हमने कोन नहीं निकाला, तो यदि कोन नहीं निकाला तो उस सिलेंडर का फॉर्मूला क्या होता है वॉल्यूम का, ये होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। यहाँ ये हो जाएगा रिमेनिंग पोर्शन, रिमेनिंग वॉल्यूम, ठीक है। रिमेनिंग वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कंप्लीट सिलेंडर का पाई आर स्क्वायर एच होता है, उसमें से हमने जो निकाल लिया कोन का, तो कोन का वॉल्यूम कितना था, one upon three into pi r square h, one upon three pi r square h. समझ में आया? तो अब आप यहाँ से जब इसको सॉल्व करोगे तो ये सॉल्व यहाँ से करोगे तो ये आ जाएगा टू हंड्रेड पाई, कितना आएगा टू हंड्रेड पाई। समझ में आया? तो ये हो जाएगा रिमेनिंग वॉल्यूम। तो इस टाइप से भी आपको क्वेश्चन, या अभी तक हम क्या कर रहे थे, अभी तक देख रहे थे कि कोई दो फिगर मिला के एक फिगर बना दिया जाता था और उसका वॉल्यूम पूछा जाता था। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या हुआ, इस क्वेश्चन में एक ही फिगर में से एक नया फिगर निकाल लिया गया, ड्रिल करके किसी भी तरह से उसको निकाल लिया गया। तो पूछा कि वॉल्यूम बताइए, रिमेनिंग Surface Area बताइए, तो भी हम कर सकते हैं। कहीं कोई डाउट आया क्या? कोई दिक्कत नहीं है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं एग्जामिनेशन में, आपको बस प्रैक्टिस रखना है, उसके बाद और कॉन्फिडेंस रखना है, हताश नहीं होना है। और हताश कब नहीं होगे, जब आपके पास फुल प्रैक्टिस होगा। प्रैक्टिस से तो जानते हो सब कुछ पॉसिबल है। सो चलिए अब हम बाकी के जो एक और कुछ दो कुछ क्वेश्चन है, वो पाँच छः और क्वेश्चन बच रहा है, उसको हम नेक्स्ट सेशन में आपसे कराएंगे, ठीक है। So thank you for watching Dynamic Education.